हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी मैथ्स की स्पेशल क्लास होने वाली है और आज की क्लास में हम मैथ्स के top 15 mix very very important question discuss करने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। सभी को अपना कॉपी पेन साथ में लेकर बैठना है, सभी को टेस्ट बिल्कुल कंप्लीट लगाना है। देखिएगा आप इन 15 प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के सही जवाब दे सकते हैं। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले कल की क्लास में मैंने आपको ये वाला प्रश्न होमवर्क के लिए दिया था, तो पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। खाद्य परिरक्षक के रूप में अधिक प्रयोग होने वाला पदार्थ है। राइट आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन डी को दिया था बेंजोइक एसिड, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए तो बढ़ते हैं अपनी क्लास की तरफ। तो देखिएगा प्रश्नों की संख्या 15 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं आज 12 प्लस क्वेश्चन राइट करने का। अगर आप 12 भी क्वेश्चन ठीक करेंगे तो बहुत अच्छा स्कोर रहेगा। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, बिल्कुल आपके आर्मी के लेवल का ही हमारा पेपर होने वाला है। पहला क्वेश्चन है, यहाँ संख्या आपको दे रखी है, इसमें 4 के स्थानीय मान का अंतर क्या होगा आपको ये बताना है। अब देखिए स्थानीय मान तो आपको निकालना आता ही होगा। स्थानीय मान क्या होता है ध्यान से समझिएगा, और अगर आपको क्वेश्चंस आते हैं तो वीडियो को पॉज करिए या फिर बिना पॉज करिए ही क्वेश्चन को सॉल्व करिए और मेरे से पहले आंसर देने का प्रयास करना है। देखिए मान लीजिए यहाँ पे संख्या कितनी है, 432 है। अगर मैं बोलूँ 4 का स्थानीय मान क्या होगा, तो यहाँ पे आपका जो 4 दिखाई दे रहा है इस 4 को ऐसे ही लिख लीजिए और इसके बाद जितने आपके डिजिट बचते हैं उतनी आपको 0 लगा देनी है। ये आपका 4 का स्थानीय मान हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए 4 कहाँ पे है, एक तो यहाँ पे 4 है, यानी कि एक तो स्थानीय मान आपका 4 का हो जाएगा 40, क्लियर है। और दूसरे केस में क्या है, आपका 4 यहाँ पे दे रखा है और इसके बाद कितने डिजिट बचते हैं, 1 2 3 4 5, यानी कि आपको 5 0 और फिर 4 लगाना है। देखिए 1 2 3 4 5 और यहाँ पे आपका 4 आएगा, है ना, उल्टा बोल दिया मैंने, 4 और उसके बाद फिर आपको 5 0 लगानी है। ये आपके दोनों की दोनों 4 के स्थानीय मान हो गए। अब इनका सीधा आपको डिफरेंस लेना है और आपका राइट आंसर आ जाएगा। यहाँ पे 0 आएगी, यहाँ पे आपका 6 आएगा, 9 9 9 एंड 3। देखिए कौन से ऑप्शन में है, three triple nine six zero, option C आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है आपका बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, मैं उम्मीद करूंगा ये क्वेश्चन समझ में आया होगा आपको।
अब इस क्वेश्चन में तो आपको कुछ भी नहीं करना, आपको 26 का स्क्वायर बताना है। 26 का स्क्वायर क्या होगा, यानी कि 26 गुणा 26, सिंपल सी बात है, 676 राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगर आपको स्क्वायर नहीं पता थे तो आपको मल्टीप्लाई कर लेना था। और वैसे मैं आपसे ये उम्मीद ज़रूर करूंगा कि आपको 30 तक के स्क्वायर अच्छे से याद होने चाहिए और 20 तक की आपको क्यूब्स की वैल्यू पता होनी चाहिए, जो कि आपकी कैलकुलेशन को कहीं ना कहीं इजी बना देती हैं। तीसरे नंबर का क्वेश्चन देखिए, अष्टभुज में कितने विकर्ण होते हैं? How many diagonals are there in an octagon. अब देखिए ये जो लेटेस्ट पैटर्न का क्वेश्चन है आपका, आपका एग्जाम हुआ था 28 फरवरी 2021 और 28 मार्च 2021। इसमें ट्रेडमैन का एग्ज़ाम था 28 फरवरी को, 28 मार्च को आपका जीडी का एग्ज़ाम था। दोनों ही शिफ्ट में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे, विकर्णों की संख्या ज्ञात करें। समझिए, विकर्ण निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, n into n minus three divide by two. Clear. यहाँ पे n क्या है, जितनी आपकी भुजा दे रखी है। अब ये अष्टभुज है तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ साइड्स कितनी होंगी, 8 होंगी। 8 गुणा n माइनस थ्री यानी कि 8 में से 3 माइनस करेंगे तो 5 एंड डिवाइड बाई 2। समझ पा रहे हो? 2 से कैंसिल करेंगे, 2 चौके 8 और 5 चौके 20। टोटल नंबर ऑफ डायगोनल्स कितने हो जाएंगे, 20 हो जाएंगे। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है, आपका आंसर करेक्ट है। ये फॉर्मूला ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके लेटेस्ट पैटर्न में क्वेश्चन पूछता है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, और मैथ की क्लास है, इसके अंदर बहुत ही कम बच्चे इंटरेस्टेड होते हैं, परंतु मैथ्स देखिए जीके जीएस सभी पढ़ेंगे। मैथ्स और रीजनिंग ही ऐसा सब्जेक्ट है जो सभी विद्यार्थी नहीं पढ़ते हैं। आपको ये भी स्ट्रॉन्ग करना है क्योंकि आगे कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। 6-8 महीने से आपके एग्ज़ाम नहीं हो रहा है, आगे मालूम नहीं कि मैथ का लेवल क्या पता हाई हो जाए, क्या पता जीके का लेवल हाई हो जाए, कुछ भी हो सकता है। तो मैथ की क्लास जिस दिन होती है उसको मिस मत करना, कंप्लीट देखना। क्वेश्चन है कि दो घनों के आयतन का अनुपात आठ रेशो एक सौ पच्चीस है, उनके पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? तो देखिए ये आपका क्वेश्चन है एडवांस मैथ का। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए इनके फॉर्मूले। घन के आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, एक ही क्यूब होता है। क्लियर। अब यहाँ पर देखिए घन के आयतन का फॉर्मूला एक ही क्यूब, दोनों घन के आयतन का अनुपात क्या दे रखा है आपको, यहाँ पर भी ए की क्यूब कर देता हूँ एंड डिवाइड बाई ए की क्यूब। एक आयतन आपको आठ दे रखा है और एक की वैल्यू आपको दे रखी है एक सौ पच्चीस। तो यहाँ से अगर मैं दोनों की ए की वैल्यू निकालूँ, यानी कि दोनों की भुजा कितनी हो जाएगी, दो की क्यूब आठ होता है और पाँच की क्यूब एक सौ पच्चीस होता है। समझ पा रहे हो? दोनों घन की जो भुजाएं हैं वो दो और पाँच हैं। इतना क्लियर है? तो इसको मैं कैंसिल करके यहाँ पे लिख देता हूँ a is equal to two and A two की वैल्यू लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे फाइव। समझ पा रहे हो? अब इनके पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है। घन का पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है। क्लियर है? अब देखिए छः गुणा ए स्क्वायर, पहले हम दो को ले लेते हैं, दो का स्क्वायर चार, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर हो गया। फिर देखिए दूसरा छः गुणा अगली भुजा पाँच है तो पाँच का स्क्वायर कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया, तो यहाँ पे आपका वन फिफ्टी हो जाएगा। ये इनके पृष्ठ क्षेत्रफल आ गए। अब इनका आपको अनुपात निकालना है ट्वेंटी फोर रेशो वन फिफ्टी। निकाल दो फटाफट से, छः से कैंसिल करता हूँ, छः चौके चौबीस और यहाँ पे छः दूनी बारह, छः पंजे तीस, four ratio twenty five option A आपका करेक्ट आंसर है। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर चलते हैं। आंसर जल्दी से दीजिएगा, ज़्यादा समय नहीं मिलेगा आंसर देने के लिए। यदि एक संख्या का एक बटा सात इसके एक बटा ग्यारह से सौ अधिक है तो वह संख्या क्या है? तो समय चाहिए तो सेशन को रोकिएगा। देखिए माना मैंने संख्या क्या है, x है भाई, तो x का एक बटा सात क्या होगा, x बटा सात हो जाएगा। क्लियर? X का एक बटा ग्यारह क्या होगा, x बटे ग्यारह हो जाएगा, है ना। और इनका अंतर कितना दे रखा है, सौ दे रखा है, तो इनके बीच का जो अंतर है, माइनस का साइन है देखो बीच में, इनका अंतर आपको सौ दे रखा है, ये इससे सौ अधिक है। अब आपको x की वैल्यू बतानी है, कैसे निकालोगे? एलसीएम ले लो, एलसीएम आपको लेना आता होगा, मैं डायरेक्ट करूंगा। देखिए इनको आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई करना है और इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करना है, ये आपका एलसीएम हो जाएगा। करेंगे ग्यारह एक्स माइनस सेवन एक्स, नीचे आपका seventy seven is equal to hundred. तो ये सेवेंटी सेवन इधर जाके जब सौ में मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ कि इसकी वैल्यू क्या बनेगी आपकी, सतहत्तर सौ बन जाएगी। क्लियर है? अब ये ग्यारह एक्स में से सात एक्स घटेगा तो यहाँ पे फोर एक्स बचेगा इज इक्वल टू सतहत्तर सौ।
अब चार से अगर हम सतहत्तर सौ को भाग करते हैं तो चार एकम चार, चार नी में छत्तीस, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस। एक्स की वैल्यू कितनी आएगी? उन्नीस सौ पच्चीस आएगी। कहाँ पर है? ऑप्शन सी में है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, सामने स्क्रीन पर है कि यदि एक भिन्न का अंश 20% और उसका हर 25% बढ़ा दिया जाए तो परिणाम स्वरूप इस प्रकार प्राप्त भिन्न थ्री बाई फाइव होता है। मूल भिन्न क्या है ये आपको बताना है। देखिएगा, डायरेक्ट करेंगे क्वेश्चन को क्योंकि आपका टेस्ट लग रहा है। आंसर दो इसका फटाफट। देखिए, माना मैंने जो अंश है वो x है और जो हर है वो क्या है, y है। क्लियर? अब इसमें अगर हम 20% बढ़ाएंगे x में तो क्या हो जाएगा, x गुणा 120% हो जाएगा। समझ पा रहे हो ना? ऐसी अगर हम हर में 25% बढ़ाएंगे तो यहाँ पे 125% हो जाएगा। देखिए 25% बढ़ाने के बाद आपका 125 बनेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो इतना करने के बाद आपका कितना बन रहा है, थ्री बाई फाइव बन रहा है। डायरेक्ट लिखो बस। अब जितना आपसे कैंसिल आउट होता है उतना कैंसिल करो फटाफट से। I hope इतना सभी को समझ में आया होगा। देखिए फटाफट से कैंसिल करते ये परसेंटेज से आपका परसेंटेज कैंसिल होता है। पाँच से कैंसिल करूंगा कितना बनेगा, पाँच दूनी दस, पच्चीस पंजे पच्चीस, तीन से कैंसिल करूंगा तो यहाँ पे आपका चालीस बनेगा। तो यानी कि ये आपका कितना बना है, चालीस x divide by twenty five y. और कैंसिल करेंगे तो कितना बनेगा, फाइव वाई, ऊपर बनेगा आपका आठ एक्स। तो देखिए आठ एक्स अपॉन फाइव वाई को मैं क्या लिख सकता हूँ, आठ x is equal to five y, यही लिखेंगे ना। अब यहाँ से हमको एक्स और वाई की वैल्यू पता लग गई। एक्स की वैल्यू कितनी है, फाइव है, और वाई की वैल्यू कितनी है, एट है। फाइव रेशो एट आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है फाइव बाई एट, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको रेशो एंड प्रपोर्शन वाले टॉपिक में करवाया है। अगर नहीं देखा, नहीं आपको आता तो वहां जाके बेसिक क्लियर करिएगा इसका। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं आपके सामने स्क्रीन पर। दो संख्याओं का अनुपात एट रेशो नाइन है तथा उनका मैसे चौदह है, उनका लैसे ज्ञात करो।
देखिए दो संख्याएं क्या हैं, एट रेशो नाइन के अनुपात में है। अब यहाँ पे क्योंकि आपको इनका एचसीएफ दे रखा है तो ये जो आपको रेशो दे रखा है ना, आप इनका भी एचसीएफ ले लो, डायरेक्ट करेंगे। इनका एचसीएफ कितना बनेगा भाई, एक बनेगा। और एक रेशो की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको, चौदह दे रखी है। ये भी एचसीएफ है और ये भी एचसीएफ है, बस फ़र्क इतना है कि ये एचसीएफ आपका रेशो में है और ये एचसीएफ आपका एक्चुअल संख्या में है। क्लियर है? अब यहाँ से आपकी संख्याएं निकल जाएंगी। अगर मैं चौदह को आठ से मल्टीप्लाई करता हूँ तो आपकी संख्या क्या बनेगी, चौदह को आठ से मल्टीप्लाई करने के बाद आठ चौके बत्तीस का दो हासिल तीन, आठ एकम आठ और तीन ग्यारह, एक सौ बारह रेशो। चौदह को नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बनेगा, नौ चौके छत्तीस का छः हासिल तीन, नौ एकम नौ और तीन बारह, एक सौ छब्बीस। क्लियर है इतना? अब यहाँ पर समझिए क्वेश्चन को, हमको इनका एलसीएम निकालना है। अब भाई 112 और 126 का अगर एलसीएम निकालने बैठोगे तो आपको तो बहुत टाइम लग जाएगा, इसीलिए आपको एलसीएम का एक और फैक्टर मालूम होना चाहिए। मैंने आपको ये ट्रिक अभी बताई नहीं है। एलसीएम क्या होता है, common factor into other factor. देखिए अब फटाफट से करते हैं। 112 को हम कैसे लिख सकते हैं, आठ गुणा चौदह लिख सकते हैं, जो कि हमने अभी तो किया है चौदह गुणा आठ। ऐसे हम 126 को क्या लिख सकते हैं, नाइन गुणा चौदह। क्लियर? अब इसमें कॉमन फैक्टर क्या है आपका, चौदह है। Common factor into other factor, आठ और नौ को मल्टीप्लाई करेंगे seventy two into other factor कर दो। चौदह को बहत्तर से मल्टीप्लाई करेंगे आपका एलसीएम आ जाएगा एक हज़ार आठ। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर आप सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है, आपका आंसर करेक्ट है। इस तरीके से आप एलसीएम निकाल सकते हैं फटाफट से। Common factor into other factor, जो आपके फैक्टर कॉमन है उनको अलग से लिख लीजिए एक बार में, और जो बाकी के फैक्टर है उनको भी इससे आपको मल्टीप्लाई कर देना है, आपका एलसीएम आ जाएगा। ये तभी करना है जब आपको बड़ी संख्याएं दी हों। क्वेश्चन नंबर आठ देखिएगा सामने स्क्रीन पर। आज क्वेश्चन हार्ड लेवल नहीं है, थोड़े से लेंथी हैं। क्वेश्चन आपके हार्ड नहीं है बिल्कुल भी, बस थोड़े से लेंथी क्वेश्चन है, थोड़े से लंबे हैं, कैलकुलेशन ज़्यादा है। इसका आंसर देंगे तीन संख्याओं का अनुपात three ratio two ratio one है और उनके योग का आधा बहत्तर है, तो सबसे छोटा वर्ग क्या है। चलिए जल्दी से आंसर सोल्व करिए फटाफट से इस क्वेश्चन को, और जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। बढ़ते हैं सॉल्यूशन पे। देखिए रेशो में है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, तीन एक्स, दो एक्स और यहाँ पे एक एक्स यानी कि एक्स है ना। इनका योग का आधा बहत्तर दे रखा है, यानी कि इनका योग कर लो।
और इनके योग का आधा इसको दो से भाग भी करना पड़ेगा, जिसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, सेवेंटी टू दे रखी है। समझ पा रहे हो ना? इनका योग कितना होगा, सिक्स एक्स अपॉन टू, ये योग हो गया। ये टोटल को दो से भाग करेंगे तो टोटल का आधा हो गया, और इसकी वैल्यू दे रखी है बहत्तर। दो से कैंसिल करेंगे, दो तिया छः, और तीन से अगर मैं बहत्तर को भाग करूंगा तो कितना बनेगा, तीन दूनी छः और तीन चौके बारह। एक्स की वैल्यू कितनी है भाई, ट्वेंटी फोर है आपके सामने। कितनी है, ट्वेंटी फोर है। अब यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, सबसे छोटा वर्ग बताना है। सबसे छोटा रेशो कितना है, एक है। अगर x की वैल्यू ट्वेंटी फोर है तो एक x की वैल्यू कितनी होगी, सबसे छोटी संख्या ट्वेंटी फोर ही बनेगी। और हमें उसका वर्ग बताना है तो चौबीस का स्क्वायर करेंगे, पाँच सौ छिहत्तर आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, और देखिए अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कोई क्वेश्चन तो इसको आप दोबारा से समझ सकते हैं देख के। ये हमारा टेस्ट लग रहा है, यहाँ पे हम बेसिक क्लियर नहीं कर रहे हैं, है ना, परंतु आप एग्जाम में अगर सेम अप्रोच लगाएंगे तो आप आराम से क्वेश्चन को सोल्व कर पाएंगे। वैसे मैंने टॉपिक वाइज आपका सेवेंटी परसेंट मैथ कंप्लीट करवा रखा है, आप टॉपिक वाइज जाके हमारी प्लेलिस्ट में वीडियो भी देख सकते हैं, वहाँ से आपका मैथ और ज़्यादा क्लियर होगा, फिर आपको टेस्ट लगाने में और ज़्यादा हेल्पफुल लगेगा। देखिए इसका आंसर दीजिए जल्दी से। छः संख्याओं का औसत आठ है, उनमें से कौन सी सातवीं संख्या जोड़ी जाए कि उनका औसत दस हो जाए। इसके करने के दो तरीके हैं। पहले मैं आपको बेसिक बताऊंगा। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, आंकड़ों का जोड़ बटे में कुल संख्या, यानी कि जितनी संख्याएं हैं उनका टोटल और डिवाइड में जितनी संख्याएं हैं वो। अब देखिए छः संख्याओं का औसत आठ है, अगर मैं छः को आठ से मल्टीप्लाई कर दूं तो छः संख्याओं का टोटल बन जाएगा फोर्टी एट। क्लियर। सातवीं संख्या उसमें क्या जोड़ी जाए कि उनका औसत दस हो जाए, सातों संख्याओं का औसत दस करना है। देखिए छः संख्याओं का टोटल कितना है भाई, फोर्टी एट है। सातवीं संख्या क्या जोड़ी है जिसको मैं एक्स मान लेता हूं, तो ये ऊपर क्या है आपका सातों संख्याओं का टोटल बन गया। क्लियर। अब क्योंकि टोटल संख्याएं सात है तो सात से भाग करेंगे तो ये क्या है, आंकड़ों का जोड़, नीचे आपका कुल संख्या, ये आपका औसत बन गया सातों संख्याओं का। और औसत हमको कितना बनाना है, दस बनाना है, तो आपका दस आना चाहिए यहाँ पे। इसको सॉल्व करने के बाद इतना सभी को क्लियर हो गया। अब ये सेवन इधर जाके जब दस में मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे सेवन ना रहेगा, यहाँ पे कितना बन जाएगा आपका सेवेंटी बन जाएगा। क्लियर। अब देखिए ये फोर्टी एट प्लस एक्स बराबर सेवेंटी है।
तो 48 इधर जाके 70 में माइनस हो जाएगा, तो x की वैल्यू कितनी बनेगी? 48 को 70 में माइनस करेंगे 22 आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगर आप सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है तो आपका आंसर यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पे क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ आपके सामने स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर टेन, सुरेश की उम्र किरण की उम्र की दो गुनी है, यदि दोनों की उम्र का जोड़ 24 वर्ष हो तो सुरेश की उम्र बताएं। यहाँ पर मैं लिखता हूँ एस से सुरेश और के से किरण। सुरेश की उम्र किरण की उम्र की दो गुनी है तो इनका रेशो कितना है? टू रेशो वन है उम्र का। दोनों की आयु का जोड़ 24 वर्ष है। डायरेक्ट करेंगे, बिना एक्स वाई मान के भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे रेशो में हम इनकी उम्र का टोटल करेंगे तो रेशो में बन रहा है टोटल तीन और एक्चुअल में टोटल कितना है? ट्वेंटी फोर ईयर्स है। क्लियर? अब यहाँ से मैं एक रेशो की वैल्यू निकालूं तो कितनी बनेगी? यहाँ से आठ बनेगी। समझ पा रहे हो ना? एक रेशो की वैल्यू आठ है। सुरेश की उम्र बतानी है, सुरेश का रेशो कितना है? टू है। तो अगर एक रेशो की वैल्यू आठ है तो दो रेशो की वैल्यू कितनी बनेगी? यहाँ पे सोलह बनेगी। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर है। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन, और ये वाला टाइप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपका प्रॉफिट एंड लॉस से, और ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आपके बन सकता है। कैसे करोगे सोल्व? क्वेश्चन है कि एक दुकानदार फल खरीदने और बेचने में तौल से छेड़छाड़ कर 18% तक धोखा करता है, उसका कुल लाभ प्रतिशत क्या होगा? अगर मैं आपको इस क्वेश्चन की ट्रिक बता दूं फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आपका। जब भी आपके सामने कोई ऐसा क्वेश्चन आए, देखिए दो बार फायदा ले रहा है वो, एक बार तो खरीद रहा है तब 18% का धोखा कर रहा है, 18% कम में खरीद रहा है, और बेच रहा है तो 18% अधिक में बेच रहा है, है ना। तो जब भी ऐसा कोई आपके सामने क्वेश्चन आए तो आपको फॉर्मूला लगाना है सक्सेसिव रेट वाला। कौन सा? सक्सेसिव रेट का फॉर्मूला क्या होता है? X plus Y plus X Y upon hundred. ये आपको फॉर्मूला लगा देना है। क्लियर है? अब देखिए 18% का दोनों तरफ प्रॉफिट कमा रहा है तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या बनेगा आपका? 18 प्लस 18 प्लस एक्स वाई, यानी कि एक्स भी आपका 18 है, वाई भी आपका 18 है, तो एक्स वाई करेंगे 18 गुणा अठारह तीन सौ चौबीस और डिवाइड बाई हंड्रेड। फॉर्मूला ध्यान रखिएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए।
आगे देखिए, इसको सोल्व करेंगे पहले तो यहाँ पे आपका क्या बनेगा, इसको देखिएगा, अठारह प्लस अठारह बनेगा आपका थर्टी सिक्स प्लस ये आपस में भाग हो जाएगा तो यहाँ पे बनेगा थ्री पॉइंट टू फोर, यही बन रहा है। इनको जोड़ दो अब जल्दी से, thirty nine point two four. Option आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया। ऑप्शन सी जिन्होंने आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। जब भी ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिले आपको सक्सेसिव रेट वाला फॉर्मूला लगाना है कि कोई दुकानदार खरीदते और बेचते समय इतने परसेंट का जो है धोखा करता है। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह थोड़ा सा अच्छे लेवल का क्वेश्चन है आपका साधारण ब्याज का, कि एक व्यक्ति ने एक सौ पचास रुपये चार वर्ष के लिए तथा छः सौ रुपये दो वर्ष के लिए उधार दिए, दोनों से नब्बे रुपये साधारण ब्याज प्राप्त किया, तो ब्याज की दर क्या है? देखिए ब्याज की दर फॉर्मूला आप कौन सा लगाएंगे इसमें, सिंपल इंटरेस्ट वाला। साधारण ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, मूलधन गुणा दर गुणा समय डिवाइड बाई हंड्रेड। फॉर्मूला तो आई होप आप सभी को याद होगा। तो फॉर्मूला लगाते हैं फिर। पहले केस में मूलधन कितना है, एक सौ पचास रुपये, समय कितना दे रखा है, चार वर्ष, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमको निकालना है। दूसरे केस में क्या है, मूलधन दे रखा है आपको छः सौ रुपये, समय दे रखा है दो वर्ष, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमको निकालना है, है ना, और फॉर्मूला क्या होता है, डिवाइड बाई हंड्रेड। देखिए अब ये भी आपका साधारण ब्याज का फॉर्मूला है, ये भी आपका साधारण ब्याज का फॉर्मूला लगा है, है ना, और दोनों साधारण ब्याज कितना प्राप्त हुआ है, दोनों मिलाकर नब्बे रुपये। तो इन दोनों को मिला दो, इन दोनों का जोड़ कर दो, साधारण ब्याज आपका नब्बे रुपये आना चाहिए। इतना क्लियर है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। जितना आपसे कैंसिल हो रहा है उतना आप कैंसिल कर दीजिए। चार से करता हूँ, चार से कैंसिल करूँगा ट्वेंटी फाइव टाइम में, और ट्वेंटी फाइव से कैंसिल करूँगा तो सिक्स टाइम में। ऐसे यहाँ पे दो जीरो से आपकी दो जीरो कैंसिल। कहाँ पे करूँ सोल्व, जगह तो बची नहीं, यहाँ पे करता हूँ। देखो ये सोल्व होगा तो आपका कितना बनेगा यहाँ पे, सिक्स आर परसेंट प्लस छः दूनी बारह, तो यहाँ पे बारह आर परसेंट बराबर नब्बे। समझ पा रहे हो ना? अब बारह और छः कितना हो गया, अठारह आर परसेंट बराबर नब्बे। तो अठारह से नब्बे को भाग करेंगे तो फाइव टाइम में जाएगा। आर परसेंट की वैल्यू कितनी आएगी, फाइव परसेंट। ऑप्शन आपका सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है।
चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह है आपके सामने। थोड़ा सा लेवल किसी किसी क्वेश्चन का बढ़ाया हुआ है जो कि बहुत ज़रूरी भी है। इसका आंसर दे दो जल्दी से। ये भी लेटेस्ट पैटर्न में आपसे पूछा था, माध्यिका ज्ञात करें। माध्यिका क्या होती है, देखिए समझिए। तीन चीज़ें होती हैं, एक होता है आपका माध्य, एक होती है आपकी माध्यिका, एक होता है आपका बहुलक। माध्य का मतलब क्या होता है, औसत। औसत का फॉर्मूला लगाएंगे तब भी आप आराम से माध्य निकाल लेंगे, है ना। माध्यिका क्या होती है जो हमसे पूछा गया है, कोई भी आपको सीरीज दे रखी है, इनको आपको आरोही क्रम में लगाना है, यानी कि पहले छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, आपको न्यूमेरिकल ऑर्डर में लगाना है। क्लियर। उसके बाद जो बीच वाली संख्या होगी वो आपकी माध्यिका होगी। बहुलक क्या होता है, जो संख्या सीरीज में सबसे ज़्यादा बार रिपीट होती है उसको हम बहुलक बोल देते हैं। अब यहाँ पर क्योंकि हमको माध्यिका निकालनी है तो पहले इनको न्यूमेरिकल ऑर्डर में लगाइए। सबसे छोटी संख्या कौन सी है इसमें, सोलह है। सोलह के बाद क्या है, उन्नीस है। उन्नीस के बाद क्या है भाई, उन्नीस के बाद आपकी तेईस है, तेईस के बाद आपका पच्चीस है, फिर आपकी छब्बीस है, फिर उनतीस है, फिर तीस है और फिर इकतीस है। यही है ना। अब यहाँ पर देखिए आगे समझिए इस क्वेश्चन को, कितनी संख्याएं हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब यहाँ पर आपकी आठ संख्याएं हो रही हैं। अगर देखिए यहाँ पे आपकी संख्या मान लीजिए पंद्रह होती, टोटल संख्याएं नौ होती, पहले आप इस चीज़ को समझिए। तो देखिए हम चार इधर निकाल देते, चार संख्या इधर निकाल देते, जो बीच वाली संख्या पच्चीस है ये क्या होती आपकी माध्यिका होती डायरेक्ट। क्लियर। परंतु इस केस में क्या है, यहाँ पर जो आपके पास टोटल संख्या दे रखी है वो दे रखी है आपको आठ। अब आठ वाले में क्या है, तीन संख्या इधर निकाल दी, तीन संख्या हमने इधर निकाल दी। क्लियर। अब जो बीच वाली दो संख्याएं बची हैं इसको क्या करना है, इन दोनों को आपस में जोड़ के आपको दो से भाग करना है, तब जाके आपकी माध्यिका निकलेगी। क्योंकि इसमें तो कोई इकलौता नंबर आएगा नहीं बीच में, है ना। संख्याएं इवन है तो इकलौता नंबर बीच में नहीं आएगा। तो इकलौता नंबर अगर बीच में नहीं आ रहा है तो जो दो संख्याएं आ रही हैं बीच में उनको जोड़ के दो से भाग कर दो तो 25.5 आपकी ये माध्यिका रहेगी। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है?
क्वेश्चन नंबर चौदह है आपके सामने, अपने सामान्य चाल की थ्री बाई फोर की चाल से चलकर एक आदमी अपने कार्यालय बीस मिनट विलंब से पहुंचता है। सामान्य चाल से चलने पर कार्यालय कब पहुंचेगा? ऐसा क्वेश्चन जब भी आपको दिखे, जब भी आपको ये वाली टाइप दिखाई दे, आपको फटाफट ट्रिक से क्वेश्चन सोल्व करना है। देखिए ये क्वेश्चन बेसिक से भी हो सकता है, ज़्यादा लंबा बेसिक से भी नहीं पड़ेगा, बस आपको समय को टी मानना है और थोड़ी सी वैल्यू एडिशन करनी है। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल वाला फॉर्मूला लगा के हम बेसिक से भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। पर हमें एग्जाम में क्वेश्चन सोल्व करके नहीं दिखाना है, हमको सिर्फ आंसर से मतलब होना चाहिए, कैसे हम जल्दी आंसर निकाल लें। तो इसके लिए आपको ट्रिक ध्यान रखनी है, जब भी आपके सामने इस टाइप का क्वेश्चन दिखाई दे, ट्रिक क्या लगेगी? देखिए ये आपको सामान्य चाल के अलावा जो चाल दे रखी है थ्री बाई फोर, इसमें क्या करना है, ऊपर वाली वैल्यू को आपको सेम लिखना है और फिर इन दोनों को आपस में माइनस कर देना है और आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई बाई टाइम करना है, जो आपको टाइम एक्स्ट्रा लग रहा है। क्या यह फॉर्मूला समझ में आया, ये ट्रिक समझ में आई आपको? थ्री बाई फोर आपको वैल्यू दे रखी है, मान लीजिए इसके अलावा देखो आपको वैल्यू दी होती सेवन बाई इलेवन, तो हम क्या करते, सेवन को ऐसे लिखते, नीचे ग्यारह माइनस सेवन करते और मल्टीप्लाई बाई टाइम कर देते। समझ गए? तो बढ़ते हैं सॉल्यूशन में। देखिए थ्री फोर में से थ्री माइनस करेंगे वन इंटू टाइम कितना है ट्वेंटी मिनट, बीस को तीस से मल्टीप्लाई करेंगे कितना बनेगा, साठ मिनट बनेगा, है ना। साठ मिनट क्या होते हैं, एक घंटा होता है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर होगा। सामान्य चाल से चलने पर वो कार्यालय एक घंटे में पहुंच जाएगा। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। आज का लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर दे दो, जल्दी से इस प्रश्न का आंसर दे दो, क्या आंसर होगा? ट्रिग्नोमेट्री मैं कभी करवाता नहीं हूँ, आप बोल रहे हो तो काफ़ी बार आपने बोला है ट्रिग्नोमेट्री का भी एक आधा क्वेश्चन डालिए, तो आज मैंने ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन डाला है। और देखिएगा ट्रिग्नोमेट्री आपके एग्जाम में इसी लेवल की आएगी, बिल्कुल आसान कि आप वैल्यू पुट करके भी आंसर निकाल सकते हो। आपको कोई एसएससी रेलवे बैंकिंग का पेपर नहीं देना है, तो आर्मी में ऐसा ही पूछेगा। देखिए साइन थीटा बराबर कोस थीटा है, तो आपको सेक थीटा का मान बताना है। अब यहाँ पर हमको आपको ट्रिग्नोमेट्री का टेबल याद होना चाहिए। टेबल क्या होता है, जैसे साइन अगर मैं ज़ीरो डिग्री की वैल्यू पूछूं तो आपको पता होना चाहिए ज़ीरो होती है, है ना। ऐसे अगर मैं बोलूँ आपको साइन तीस डिग्री की वैल्यू, क्या बोलूँ मैं आपको, साइन तीस डिग्री की वैल्यू तो आपको पता होना चाहिए वन बाई टू होती है। साइन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई रूट टू होती है। ये सभी आपको टेबल मालूम होने चाहिए। आप देखिए क्वेश्चन को, साइन थीटा बराबर कोस थीटा यानी कि दोनों एक दूसरे के बराबर हैं, तो थीटा की ऐसी कौन सी वैल्यू रखूं कि दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाएं। तो यहाँ पर देखिएगा, अगर आपको टेबल याद है तो साइन थीटा की वैल्यू मैं क्या रख देता हूँ, 45 डिग्री रख देता हूँ। साइन 45 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई रूट टू होती है। और कॉस 45 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, इसकी वैल्यू भी वन बाई रूट टू होती है। क्लियर? तो यानी कि अगर मैं थीटा की वैल्यू 45 रखूंगा तो ये सेटिस्फाई कर रहा है। क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहाँ पे आपको सेक थीटा दिया है तो आप सेक थीटा की वैल्यू भी क्या कर दो, 45 डिग्री कर दो, सिंपल। थीटा की वैल्यू 45 हमको पता लग गई तो यहाँ पर भी 45 वैल्यू रख दो। सेक 45 वैल्यू की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए क्या होती है, रूट टू होती है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर हो गया। अब देखिए ट्रिग्नोमेट्री आपको अभी समझ में नहीं आएगा क्योंकि मैंने ये चैप्टर आपको अभी तक करवाया ही नहीं है। जीडी में तो बहुत ही मुश्किल चांस है इसका क्वेश्चन आए, क्लर्क के एग्जाम में इसका क्वेश्चन आ जाता है। और जीडी में भी क्या पूछ सकता है आपसे, वैल्यू ही पूछ सकता है, है ना, या फिर आपसे इस टाइप का वन लाइनर क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे ट्रिग्नोमेट्री में। तो आप बोलेंगे तो ट्रिग्नोमेट्री भी हम आपको करवा देंगे, जिससे आपको ट्रिग्नोमेट्री में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आर्मी के लेवल की। तो दोस्तों यही था आज का टेस्ट। बताइएगा आज के इन पंद्रह प्रश्नों में आपका स्कोर कितना है, आपको हमारी क्लास कैसी लगी, क्या आपको समझ में आया है या नहीं आया है। अपना स्कोर सभी को कमेंट करना है। मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।